हेलो दोस्तों, let's crack it में आप लोगों का स्वागत है। एग्रीकल्चर के Current affairs हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। जून 2021 में क्या-क्या न्यूज़ में रहा उस सभी चीज़ को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे in the field of agriculture only. Okay, और इसकी जो PDF है वो आपको नीचे टेलीग्राम, अ, चैनल है वहाँ पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी। पिछले तीन महीनों के भी आपको चैनल पर पड़े हुए मिल जाएंगे। एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है एग्रीकल्चर की, वहाँ पर आपको मिल जाएगा इसके बारे में। ओके, तो उनको भी यहाँ पर देख लें, ज़रूर से देख लें, तभी आगे की चीज़ें क्लियर होती हैं, क्योंकि ये सब लिंक होता है। Current affairs बदलते नहीं हैं, लेकिन उन्हीं में ही थोड़े थोड़े अमेंडमेंट यहाँ पर होते रहते हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखनी है। और उसके बाद वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और इसको शेयर करें अगर आपके पास ग्रुप्स वगैरह हों तो, और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाना है बिल्कुल भी। ऑलराइट, चलते हैं पहली न्यूज़ की तरफ। और पहली न्यूज़ आपको यहाँ पर मिलेगी कि एक स्पीसीज़ होती है बैम्बू की, और इसका नाम यहाँ पर आपको मिलेगा द, अ, अ, किमोनो बैम्बूसा कोलो, कोल, कलोसा। ओके, नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे लगता है। ओके, और ये जो आपकी, अ, अ, बैम्बू की स्पीसीज़ है ये बेसिकली उगाई जाती है आपकी ईस्टर्न हिमालयन रीजन्स के अंदर और ख़ासकर नागालैंड के उप-, अंदर। तो नागालैंड की ये जो स्पीसीज़ है बैम्बू की, ये स्पीसीज़ को एकदम अलग क्लाइमेट में साउथ, साउथ इंडिया में उगाया गया। साउथ इंडिया के अंदर केरल के इदुक्की डिस्ट्रिक्ट के वमगांव में इसको यहाँ पर उगाने की बात चली है। ओके, ऑलराइट, तो इस तरीके की आपको यहाँ पर चीज़ें मिलेंगी कि अभी तक ये सिर्फ, अ, नागालैंड में उगाई जाती थी, लेकिन अब ये यहाँ पर आपकी केरल के अंदर भी उगाई जाएगी। खास बात इसकी ये है कि ये पाँच से दस मीटर तक यहाँ पर उग सकती है। इंडो चाइना रीजन पर ये, ये बिलोंग करती है, क्योंकि ईस्टर्न हिमालय का ये जो नागालैंड वाला रीजन है सब इंडो चाइना क्लाइमेट जोन में आ जाता है। ओके, साथ ही आपको मिलेगा कि, अ, अ, ये सॉइल प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, सॉइल प्रोटेक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये बैम्बू। और, अ, इसके बाद ये स्ट्रेट है, ग्रीन कर्म्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, अ, with rings of thorns, uh, uh, adorn the nodes. तो ये सब चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पर इसके मिल जाएंगी, सब फीचर होते हैं। ऑलराइट, ओके, और इसकी ऑर्नामेंटल वैल्यूज़ भी आपको यहाँ पर मिलेंगी। ऑलराइट, तो इतना सब पॉइंट आपको इस पर्टिकुलर स्लाइड से याद रखना था। उसके बाद दूसरी, अ, स्लाइड की तरफ चलते हैं और दूसरी स्लाइड में आपको मिलेगा कि एक कंपनी है Indian farm, Indian farmers fertiliser cooperative limited, यानी कि इफ्को, और इसने यहाँ पर डेवलप कर लिया है नैनो यूरिया लिक्विड। ओके, तो आपने एक तो यूरिया सुना होगा जो कि आपको कट्टे वाला आता है। ओके, अभी तक फार्मर्स उसी को यूज़ करते हैं और उसमें अगर आप जितना यूज़ करोगे, ये दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड है, याद रखिएगा, दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड है। तो जितना आप कट्टे को यूज़ करते हो उसका आधा ही आपको यहाँ पर यूज़ करना है और द सेम, सेम चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। Nano urea liquid is developed to replace the conventional urea जो कि आप अप्लाई करते हो, और पचास परसेंट तक की रिक्वायरमेंट आपकी ख़त्म हो जाएगी। साथ ही आप देखें तो बैलेंस न्यूट्रिशन प्रोग्राम को यहाँ पर बूस्ट करेगा। अब पचास परसेंट ही यहाँ पर लग रहा है तो पचास परसेंट ही एब्जॉर्ब होगा, एक्सेसिव यूरिया यहाँ पर नहीं होगा। ओके, तो excessive use of urea application उसको भी रिड्यूस किया जा सकता है by using the nano urea liquid. Alright, उसके बाद आपको मिलेगा कि क्रॉप को स्ट्रॉन्गर करता है, उसको हेल्थियर करता है और प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम द लॉजिंग इफेक्ट। कहने का मतलब ये हिंदी भाषा में यहाँ पर देखिए, पेश है किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया, किसानों की आय में सुनिश्चित वृद्धि जो कि 2022 तक doubling of the farmer income का प्रोविजन भी है। फसल की उपज भी बढ़ेगी, पारंपरिक यूरिया से सस्ता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पारंपरिक यूरिया से सस्ता है। ओके, अब पौधों में पोषण में सहयोगी, तो न्यूट्रिशन मैनेजमेंट मैंने आपको बताया, मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाएगा, सोइल प्रोटेक्शन के काम आएगा, साथ ही लागत कम करने में भी सहायक आपका यहाँ पर सिद्ध होगा। ओके, तो इन सबको देखते हुए ये आपका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल यहाँ पर होने वाला है। पीटी में आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि which of the following statement मतलब यूजफुल है nano urea liquid, nano urea liquid निम्नलिखित में से किस तरीके से बेनिफिशियल हो सकता है, तो ये सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। ओके, तो याद रखिएगा इनको। अगला चलते हैं हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यहाँ पर लॉन्च किया गया to ensure the holistic growth of the horticulture. आपको पता हो तो इंडिया में हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस सबसे ज़्यादा उगाए जाते हैं, लगभग 315 मीट्रिक टन के आसपास यहाँ पर प्रोडक्शन चल रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा है, फूड ग्रेन प्रोडक्शन से भी ज़्यादा है। ओके, तो इसके लिए आपका हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यहाँ पर शुरू किया गया है। सेंट्रल सेक्टर प्रोग्राम है, इंप्लीमेंट किया जाएगा by the national horticulture board. अभी पायलट बेसिस पर चलाया जा रहा है इन इलेवन स्टेट्स और यूटीज़। इन 11 स्टेट और यूटीज़ के 12 हॉर्टिकल्चर क्लस्टर्स के अंदर चलाया जाएगा। पूरे इंडिया में 53 हैं, पायलट बेसिस पर बारह बारह क्लस्टर्स के अंदर इसको चलाया जाएगा यहाँ पर। Okay, it will leverage geographical specification. तो जो प्रोग्राम है वो ज्योग्राफिकल स्पे, जो स्पेशलाइजेशंस है उनको देखते हुए चला जाएगा, मतलब कहाँ पर के, किस तरीके का हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस होता है उस उस बेस पर यहाँ पर किया जाएगा। साथ ही integrated and market led development पर भी फोकस किया जाएगा और जो इंडियन हॉर्टिकल्चर क्लस्टर्स हैं उनको ग्लोबली कम्पिटिटिव बनाना है। ओके, तो ग्लोबली जो मार्केट है उसके कम्पिटिटिव हमें यहाँ पर इसको तैयार करना है। ये यहाँ पर बनाया गया आपका हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम। और राइट, उसके बाद आपको मिलेगा कि स्टेप्स यहाँ पर लिए गए हैं कि डिजिटल इकोसिस्टम चलाया जाएगा एग्रीकल्चर के लिए। एग्रीकल्चर को डिजिटाइजेशन करने के बहुत सारे तरीके यहाँ पर सरकार अपनाती चली आ रही है और जल्द ही से जल्दी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर फुल्ली डिजिटाइज हो जाएगा। ओके, तो ministry of agriculture and farmer welfare ने यहाँ पर एमओयू साइन किया है with Patanjali organic research institute, Amazon web series की डिजिटल एग्रीकल्चर को बढ़ावा दिया जाए। ऑलराइट, और साथ में सरकार ये भी कह रही है कि हम एक सेंट्रलाइज्ड फार्मर डाटाबेस बना रहे हैं जिसमें फार्मर से रिलेटेड हर एक डाटा यहाँ पर होगा। ठीक है, उसकी लैंड होल्डिंग का साइज़ क्या है, प्रोड्यूस क्या है, और हालांकि उसका पर्सनल डाटा भी उसके अंदर होगा। ठीक है, इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा और इसी के कारण कंट्रोवर्सी भी यहाँ पर होनी बनती है। उसके बाद आपको मिलेगा कि अ, अ, आपको अ, ये मिलेगा कि और क्या-क्या इनिशिएटिव्स यहाँ पर चल रहे हैं, जैसे ई नाम पोर्टल है, ठीक है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, वो भी डिजिटल इकोसिस्टम की तरफ जा रहा है आपका। किसान पोर्टल है फार्मर्स को हेल्प करने के लिए, efficient farming, soil health card हैं। ओके, तो ये गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी दिखाती हैं कि सरकार को किसी भी तरीके से एग्रीकल्चर का डिजिटाइजेशन करना ही करना है। अभी एग्री स्टेक्स नाम का प्रोजेक्ट भी यहाँ पर लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर चलती रहती हैं।
ओके, उसके बाद आपको ये आर्टिकल सही मिलेगा, crop loss to the pest. मतलब कहने का एक रिपोर्ट यहाँ पर पब्लिश हुई और उसने कहा कि हर साल जितना भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता है, जितनी भी एग्रीकल्चर क्रॉप्स होती हैं वर्ल्ड्स के अंदर, उसका 40% पेस्ट खा जाते हैं। ओके, अब इसको देखते हुए यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस ने डिक्लेयर किया था 2020 को as a international year of plant health. याद रखिए प्लांट हेल्थ यानी कि जो पौधे का स्वास्थ्य है वो यहाँ पर बना रहना चाहिए। और इस 2020 का जो ईयर था इसको बढ़ा करके एक साल का ना रह करके डेढ़ साल का कर दिया, 1 जुलाई 2021 तक ये यहाँ पर चलने वाला है। ऑलराइट, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी। आप देखिए कि किस तरीके से जो प्लांट पेस्ट होते हैं, जो कीड़े होते हैं, जो पौधों को खा जाते हैं, उनके क्या इंपैक्ट पड़ते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको खाने के लिए खाना नहीं मिल पाता बिकॉज ऑफ द पेस्ट, क्योंकि 40% तो यही खा गए। ऑलराइट, उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ एडवर्सली अफेक्ट यहाँ पर होती हैं, साथ ही जो पुअर, पुअर कम्युनिटीज़ है, रूरल पुअर कम्युनिटीज़ है, उनकी इनकम पर भी असर यहाँ पर पड़ता है। जब फसल ख़त्म हो जाएगी तो सीधी सी बात है इनकम पर असर पड़ेगा। ओके, साथ ही आपको मिलेगा कि इन्वेजिव पेस्ट की जो कॉस्ट यहाँ पर पड़ेगी, मतलब जितना वो नुकसान कर देते हैं वो लगभग सत्तर बिलियन डॉलर की फसल यहाँ पर एनुअली नुकसान कर देते हैं पेस्ट। ओके, और साथ ही बायोडाइवर्सिटी का लॉस तो यहाँ पर होता ही है। ऑलराइट, इसके बाद आपको मिलेगा कि किस तरीके से हम इन चीज़ों को यहाँ पर कम, रीज़न फॉर द स्प्रेड देख लेते हैं पहले, उसके बाद चलते हैं कि क्यों ये जो पेस्ट हैं ये इतने ज़्यादा स्प्रेड हो रहे हैं। सबसे पहले ग्लोबल ट्रेड और ट्रैवल के कारण, जैसे वाइट फ्लाइज के बारे में पिछले आर्टिकल में पढ़ा था, पिछले मंथ के आर्टिकल्स में पढ़ा था। ओके, दूसरा मिलेगा वेदर, जो कि लगातार चेंज होता रहता है और जैसे जैसे वेदर चेंज होगा तो पेस्ट जो हैं वो और ज़्यादा रेजिस्टेंस यहाँ पर होते रहेंगे क्लाइमेट चेंज के कारण। ओके, उसके बाद आपको मिलेगा कि इन्वेजिव पेस्ट यहाँ पर आते चले जा रहे हैं, जैसे फॉल आर्मी बॉम्ब पेस्ट है या डेजर्ट लोकस्ट है, ये सब चीज़ें आकर के, डेजर्ट लोकस्ट का तो देखिए आप पिछले दो सालों से लगभग लगातार ही यहाँ पर आ रही हैं और ये सब चेंज होते हैं वेदर के, क्लाइमेट चेंज के, उनका असर यहाँ पर पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है और पड़ेगा। और अभी तो सिचुएशन और वर्स्ट होंगी, आप मानो या ना मानो। ओके, ये कुछ रिकमेंडेशंस हैं कि आप पेस्ट से बचने के लिए क्या कर सकते हो। तो पेस्ट मैनेजमेंट के लिए आप मेंस में इन चीज़ों को यहाँ पर लिख सकते हो, जैसे इको फ्रेंडली यानी कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली मेथड्स आपको यहाँ पर अपनाने हैं इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के लिए। आप केमिकल का भी छिड़काव कर रहे हो तो ये देख करके करो कि उसके इम्पैक्ट एज ए bio bio accumulation और बायो मैग्निफिकेशन कैसे होने वाले हैं। ओके, दूसरा आपको मिलेगा कि एक ट्रीटी है इंटरनेशनल प्लांट प्रोटेक्शन कन्वेंशन, और दूसरा आपका एक ऑर्गेनाइजेशन है फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इनके अपने कुछ स्टैंडर्ड्स हैं, नॉर्म्स हैं कि किस तरीके से ट्रेड को चलाया जाना चाहिए, तो ट्रेड सेफ रहे इसीलिए आप इनके नॉर्म्स को भी फॉलो करते रहें। ओके, उसके बाद ये जो आपकी कन्वेंशन है the international plant protection convention, ये प्लांट हेल्थ ट्रीटी है, याद रखिएगा प्लांट हेल्थ ट्रीटी है। 180 से ज़्यादा कंट्रीज़ ने इसको साइन किया हुआ है और इंडिया भी इसका सिग्नेटरी है। ऑलराइट, और इसका एम है कि दुनिया की जितने भी प्लांट रिसोर्सेज हैं उनको किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए फ्रॉम द पेस्ट, और साथ ही किस तरीके से प्रमोट किया जाए सेफ ट्रेड को। ऑलराइट, तो ये आपको पता होना चाहिए international plant protection convention IPPC के बारे में। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि नेशनल प्लांट हेल्थ सिस्टम और स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर उसमें इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना पड़ेगा। उसके अंदर आपको मोर रिसर्च एंड डेवलपमेंट यहाँ पर करनी पड़ेगी ताकि सिस्टम को स्ट्रेंथन किया जा सके। उसके बाद जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जो पॉलिसीज़ बनाते हैं रिगार्डिंग द एग्रीकल्चर और द पेस्ट मैनेजमेंट या गवर्नमेंट है, उनको ऐसे डिसीजंस लेने पड़ेंगे जो कि आपके आ, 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 मतलब खास डिसीजंस हों on sound preparation and the data. Okay, तो ऐसा नहीं है कि डिसीजंस ऐसे ही ले लिए गए, आपको डाटा ड्राइवर डिसीजन से ले, लेने हैं यहाँ पर, जो एक्चुअल में हो रहा है उसके बेस पर डिसीजंस यहाँ पर लेने पड़ेंगे। दूसरा आपको मिलेगा कि रेगुलरली मॉनिटरिंग होनी चाहिए प्लांट्स की और साथ ही अर्ली वार्निंग इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए। डेजर्ट लोकस्ट आ रही हैं तो उसके लिए हमें पहले से प्रिपेयर होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि हर साल हम उनकी तबाही को झेलते चलें। ओके, ये चीज़ आपको मिलेगी। जो भी थ्रेट यहाँ पर इमर्ज हो रहे हैं उससे हमें पहले से ही बचना होगा और इसी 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 तरीके से हम यहाँ पर प्लांट्स की जो हेल्थ है उसको अच्छा रख सकते हैं। फिर और ज़्यादा जो पेस्ट कंट्रोलिंग मेथड्स हैं उनको भी यहाँ पर अपनाना पड़ेगा। जैसे एक सिस्टम यहाँ पर दिया गया है, इस सिस्टम को यहाँ पर कहा जाता है द क्वारंटाइन सिस्टम। इस सिस्टम में क्या है कि आपका आपने कहीं से प्लांट्स जो हैं वो इंपोर्ट किए, तो इंपोर्ट जब आप करते हैं, ग्रेन्स हैं, सीड्स हैं, प्लांट्स हैं, तो जब आप इंपोर्ट करते हैं तो इंपोर्ट करने से पहले उसकी इंस्पेक्शन होगी at the shipping port, airport से कर रहे हैं तो एंड एयरपोर्ट, और अगर आप रेलवेज़ या लैंड से कर रहे हैं तो लैंड बॉर्डर से यहाँ पर आपकी उसकी इंस्पेक्शन होगा। और इंस्पेक्शन होने के बाद अगर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिला कि उसके अंदर कोई इंसेक्ट हो सकता है तो उसको वहीं पर ही रोक दिया जाएगा, वो आपकी टेरिटरी में एंटर नहीं कर पाएगा। और राइट, तो ये जो क्वारंटाइन सिस्टम है इंडिया के अंदर गवर्न किया जाता है by the plant quarantine regulation of import into India order 2003, जो कि आपका नोटिफाई किया गया है under the destructive insects and pest act nineteen forty fourteen. Okay, तो 1914 के इस एक्ट के अंदर आपको ये मिलेगा। उसके बाद जो क्वारंटाइन रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये आपकी लाई करती है with directorate of plant protection quarantine and storage, जो कि बेस है आपका हरियाणा के फरीदाबाद के अंदर। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन नाबार्ड वगैरह हम पूछ लेते हैं। The short staffed directorate and the lack of strong legislation have made the task of policy border difficult in India. तो क्वारंटाइन सिस्टम के अंदर आपको चुनौतियाँ भी देखने के लिए मिल जाएंगी, ये दोनों चुनौतियाँ भी आपको याद रखनी है। तो इतना आपको देखना था कि किस तरीके से crop loss to the pest यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। ये सब काम चार स्लाइडों के अंदर हमने इस चीज़ को देखा। अब बात करते हैं अगली न्यूज़ की तरफ, जो कि है आपकी ग्रीन गोल्ड कलेक्शन दे दिया गया है बैम्बू के लिए। और गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जो पोर्टल है सरकार का, उस पोर्टल पर आपको एक अलग से स्पेसिफिक विंडो देखने के लिए मिलेगी बैम्बू के लिए। तो जब आप पोर्टल पर जाओगे, ये स्पेसिफिक विंडो का मतलब आप यहाँ पर समझिए कि एक डेडिकेटेड विंडो का मतलब क्या है कि जब आप गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पोर्टल पर जाओगे तो वहाँ पर लिखा होगा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस वगैरह वगैरह, हॉर्टिकल्चर, फूड ग्रेन, ठीक है, इस टाइप से। तो अब बैम्बू के लिए अलग से रखा गया है, ठीक है, अब बैम्बू के लिए अलग से यहाँ पर पोर्टल रखा गया है और आप उसके ज़रिए आप समझ सकते हैं कि उसको इंपॉर्टेंस देने की बात यहाँ पर की जा रही है। ओके, तो ये जो इंपॉर्टेंस देने की बात है ये ग्रीन गोल्ड कलेक्शन के नाम से जाना जाता है। ये एक यूनिक इनिशिएटिव है of the national bamboo mission and the government e market place. Alright, तो ग्रीन गोल्ड कलेक्शन यहाँ पर इसको प्रोवाइड कर दिया गया है। इसका एम यहाँ पर मिल जाएगा जो बैम्बू आर्टिजान्स हैं, वीवर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं रूरल एरिया के अंदर, उनको मार्केट की एक्सेस प्रोवाइड करानी है और उनको बायर से कनेक्ट कराना है। ओके, तो वो तो प्रोड्यूस कर रहे हैं लेकिन ख़रीदेगा कौन? ख़रीदने के लिए आपको उनको बायर प्रोवाइड कराने पड़ेंगे और इसीलिए आपको जो बैम्बू गुड्स हैं उसके मार्केटिंग के लिए government e market place portal के ऊपर आपको ग्रीन गोल्ड कलेक्शन नाम का ये सिस्टम आपको मिल जाएगा। उसके बाद कुरुक्षेत्र मैगजीन को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इसके अंदर आपको इंक्लूसिव रूरल ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी और इंक्लूसिव रूरल ग्रोथ के अंदर आपको एग्रीकल्चर भी यहाँ पर आ जाता है। ओके, तो इसको ज़रूर से देखा करें। जो एग्रीकल्चर वाले हैं योजना को स्किप कर सकते हैं, लेकिन आप कुरुक्षेत्र तो ज़रूर ही देखें। उसके बाद फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ मिनिस्टर जो हैं उन्होंने इनोग्रेट करा है Indus best mega food park, और ये जो पार्क है ये बनाया गया है छत्तीसगढ़ के रायपुर में। ऑलराइट, तो इतना पॉइंट आपको करंट अफेयर की दृष्टि से याद रखना है। बाकी static portion में आपको मेगा फूड पार्क के बारे में पता होना चाहिए, जो कि हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करते क्योंकि ये करंट अफेयर सीरीज़ है। ओके, ऑलराइट, उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि एक होता है पेटेंटिंग सिस्टम, और आपको यहाँ पर पेटेंट मिला Indian council of agriculture research को और उसके अंदर Indian institute of species research को। ओके, तो यहाँ पर इन्होंने रिसीव किया पेटेंट। किसके लिए मिला है? तो ये मिला है ब्लैक पेपर के लिए। क्यों मिला है उसको भी यहाँ पर सुन लीजिए। एक होता होगा, आपने नाम सुना होगा फोर्टिफिकेशन। फोर्टिफिकेशन के ज़रिए हम जो न्यूट्रिएंट की कमी है किसी चीज़ के अंदर तो हम उसको यहाँ पर डाल देते हैं। सिमिलर वर्क आपका ब्लैक पेपर के साथ यहाँ पर किया गया है। इसको यहाँ पर आपका नाम दे दिया गया है black pepper micro nutrient foliar formulation. कहने का मतलब यह है कि ब्लैक पेपर के अंदर कुछ सेकेंडरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे मैग्नीशियम, जिंक, बोरोन, इनकी कमी रह जाती है। उस कमी को पूरा करने के लिए ऑप्टिमल रेशियो इन्होंने इसके अंदर इंक्लूड किया है, मिक्स किया है ब्लैक पेपर के साथ। इसके लिए यहाँ पर इनको आपका पेटेंट जो है वो दे दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। आपको एक प्रोग्राम मिलेगा सीड मिनी किट प्रोग्राम। नाम से ही स्पष्ट आ रहा है कि जो बीज हैं उनकी छोटी छोटी किट बनाई जाएंगी और किट के अंदर आपके नए वैरायटी ऑफ सीड यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाएंगे इंडिया के अंदर, और इनको यहाँ पर बांटा जाएगा किसानों में। 15 जून 2021 तक प्रोग्राम यहाँ पर चलेगा और फार्मर्स को खरीफ की फसल बोने से पहले ये सीड प्रोवाइड कराने हैं और ये प्रोग्राम आपको यहाँ पर मिलेगा। और मैक्सिमम फोकस रहेगा ऑयल सीड को प्रोवाइड करने में एंड पल्सेस सीड को प्रोवाइड कराने में। ओके, तो ऑयल सीड को तो इसीलिए कि हमारा जो इंपोर्ट है वो ऑयल सीड की तरफ को थोड़ा सा कम हो, क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा जो एडेबल ऑयल है उसका यहाँ पर इंपोर्ट कर रहे हैं। उस इंपोर्ट को रिड्यूस करने के लिए ही ये सब प्रोग्राम्स यहाँ पर शुरू किए गए हैं। थोड़े बड़े perspective में आपको छोटे प्रोग्राम्स को भी देखना है कि किस तरीके से किया जा रहा है। इतना ही याद रखना है, ज़्यादा बड़ा प्रोग्राम तो नहीं है। उसके बाद आपको मिलेगा कि चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने यहाँ पर लॉन्च किया है द जगन्ना पलावेलुवा ए आंध्र प्रदेश अमूल प्रोजेक्ट। ओके, तो ये प्रोजेक्ट यहाँ पर वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में, आपको प्रोजेक्ट का नाम वाम छोड़िए, आपको इसका मकसद पता होना चाहिए। मकसद ये है कि जब आप मिल्क कोऑपरेटिव, आपने सुना होगा अमूल वगैरह हैं या फिर ये सब के अंदर मिल्क मिल्क इंडस्ट्री जो है उसके अंदर कोऑपरेटिव्स के ज़रिए हम मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ावा देते हैं। तो यही काम इन्होंने यहाँ पर किया है, एम्पावर करना है वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, ठीक है, एम्पावर करना है वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को by encouraging the milk cooperatives in the government sector, कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ यहाँ पर बनाएं in the government sector and in the milk sector. Okay, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी कि वुमेन को यहाँ पर हमें एम्पावर करना है। ऑलराइट, तो इस प्रोग्राम के ज़रिए वर्क होगा। कोई बड़ा प्रोग्राम नहीं है बट न्यूज़ में है, एग्रीकल्चर चीज़ें हैं, आपको याद रखनी पड़ेंगी। इसके बाद आपको मिलेगा food and agriculture organisation FAO, जो कि यहाँ पर मंथली रिलीज़ करता है आपका फूड प्राइस इंडेक्स। ओके, और इंटरनेशनल प्राइसेस फूड कमोडिटीज़ के लिए किस तरीके से चेंज हो रहे हैं उसको यहाँ पर रिलीज़ करता है। अब हम मंथली तो इस चीज़ को नहीं देख सकते, बट आप यहाँ पर देखिए तो आपको ये इंडेक्स इस बार की मिल जाएगी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून तक की यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी। शायद मई तक की यहाँ पर दी गई है, नहीं जून तक की ही यहाँ पर दी गई है। ओके, तो जून तक की ये जो इंडेक्स है, बताने का मतलब ये है कि फूड के जो प्राइसेस हैं, जो फूड ग्रेन कमोडिटीज़ के प्राइसेस हैं, वो बहुत ही तेज़ी से ऊपर जा रहे हैं और इसी चीज़ को दिखाने के लिए आपका ये स्लाइड यहाँ पर डाली गई है। ये याद रखना है कि आपका जो फूड प्राइस इंडेक्स है इसके अंदर पांच तरह की कमोडिटीज़ ली जाती हैं, cereals, oil seed, dairy products, meat and sugar. तो ये आपसे पीटी में पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सा फूड प्राइस इंडेक्स के अंदर आता है, नहीं आता है। ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए हैं और आगे भी आते रहेंगे। ऑलराइट, तो ये याद रखिए कि ये जो प्राइसेस हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। उसके बाद आपको ये मिलेगा कि Gujarat cooperative milk marketing federation limited के मैनेजिंग डायरेक्टर जिनका नाम था मिस्टर आर एस सोढ़ी, इनको इलेक्ट कर लिया गया chairman of the international dairy federation. Alright, तो इसके बारे में देख लीजिए, नॉन गवर्नमेंटल है, ओके, नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन है and represent the global dairy sector. तो दुनिया भर के जितने भी डेयरी सेक्टर्स हैं सभी को यहाँ पर ये आपका रिप्रेजेंट करता है। साथ ही the federation ensure that right policies होनी चाहिए, स्टैंडर्ड्स ऐसे होने चाहिए, प्रैक्टिसेस सही होनी चाहिए, रेगुलेशंस होने चाहिए एंड मॉनिटरिंग भी लगातार होनी चाहिए कि दुनिया भर में डेयरी का प्रोडक्शन किस तरीके से हो रहा है। ऑलराइट, तो ये आपको पॉइंट मिल जाएगा। इनका नाम पूछा जा सकता है अगर पेपर के हिसाब से, देखिए कि, किस तरीके का पेपर है उस हिसाब से चीज़ें पूछी जाती हैं। फिर मैंने आपको मई 2021 के Current affairs के अंदर पढ़ाया था कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण जो अन्न योजना है ये आपकी चलाई जाएगी दो मंथ के लिए, मई और जून के लिए। तो ये स्कीम के बारे में डिटेल में पढ़ा चुके हैं, मैं इसलिए कह रहा हूँ पिछले अंक को ज़रूर से देख करके आएँ। और अब ये जो स्कीम है यहाँ पर बढ़ा दी गई है नवंबर तक के लिए। ओके, क्या है स्कीम, कैसे है, बड़ी डिटेल में बताया था, एक बार देख लेना प्लीज़, ठीक है, उस चीज़ को यहाँ पर। इसके बाद आगे चलते हैं और आगे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा एक कंसेप्ट आता है नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी का इन द राइस फील्ड. कहने का मतलब आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि राइस है, राइस का फील्ड है, आपने उसमें नाइट्रोजन यहाँ पर दी तो वो राइस का जो पौधा है वो कितना, या राइस है, राइस का फील्ड है, वो कितना नाइट्रोजन यहाँ पर आपका यूज़ कर पा रहा है, उसको कहते हैं नाइट्रोजन यूज़ एफिशिएंसी। इंडिया के अंदर ऐसा है कि अगर आप 100% अप्लाई करते हो तो उसका 33% ही एब्जॉर्ब कर पाता है, बाकी के आपके सिक्सटी सेवन परसेंट का क्या होगा, सिक्सटी परसेंट का, सिक्सटी सेवन परसेंट का क्या होगा, तो वो as a nitrogen nitrous oxide वातावरण में चला जाएगा, ग्रीन हाउस गैस को प्रमोट करेगा। दूसरा आपको मिल जाएगा कि वो लीचिंग होकर के वाटर बॉडीज़ में चला जाएगा, वहाँ पर आपका मेराइन इकोसिस्टम को हर्ट करेगा, या फिर और भी यहाँ पर दिक्कतें हो सकती हैं। तो ये 67% भी एब्जॉर्ब कर ले ऐसा सिस्टम तैयार किया है आपका साइंटिस्ट ने, और इसी को कहते हैं fertiliser nitrogen use efficiency in the rice. Okay, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है। Nitrogen use efficiency is a fraction of applied nitrogen that is absorbed and used by a plant. Alright, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है। अब जब ये ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेगा तो इस सिंपल सी बात है वेस्टेज कम होगा। ऑलराइट, इसके बाद प्लांट्स नीड, प्लांट्स को नाइट्रोजन की तो ज़रूरत होती है ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, और साथ ही एंड प्रोड्यूस यूजेबल प्रोडक्ट्स। जो नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी है सीरियल प्रोडक्शन के लिए वो आपको मिलेगी कि 33% है, और इसको यहाँ पर साइंटिस्ट ने इम्प्रूव भी किया है। ओके, तो ये पॉइंट आपको मिलेगा कि जो नाइट्रोजन यूज एफिशिएंसी है उसकी रिक्वायर किस लिए है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा क्यों होना चाहिए। तो पहली चीज़ तो ये जो एमिशन है उसको रिड्यूस करता है, क्योंकि एग्रीकल्चर से आप देखें तो नाइट्रस ऑक्साइड जो है वो लगभग 70% के करीब निकलती है, और सेवेंटी सेवन परसेंट जो है वो तो सिर्फ आपकी यूरिया से ही आती है। तो आ, इंडिया में एक तो वैसे ही ये आपका 70% एग्रीकल्चर से आ रहा है नाइट्रस ऑक्साइड, ऊपर से उसका भी 77% यूरिया से आ रहा है, तो यूरिया के क्षेत्र में रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है, और यही काम यहाँ पर हुआ। साथ ही लीचिंग को भी रिड्यूस यहाँ पर किया जाएगा। लीचिंग को रिड्यूस करने का मतलब जो पानी के साथ यहाँ पर बह करके वाटर बॉडीज़ में चला जाएगा उसको यहाँ पर रोकना है, और वो काम यहाँ पर किया जाएगा।
जब ज़्यादा से ज़्यादा पौधे एब्जॉर्ब कर लेंगे तो फिर सिंपल सी बात है कि लीचिंग कम होगी। उसके बाद इकोनॉमिक बेनिफिट्स भी मिलेंगे, भाई जितना आपको यूज़ करना है फिर आप उतना ही यूज़ करोगे। अब पौधे ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहे हैं इसका मतलब थोड़ी कि ज़्यादा डालोगे, नहीं, अब तो उतना ही डालना है, लेकिन वो पौधे ज़्यादा एब्जॉर्ब कर पाएंगे। Saving on fertilizer subsidies, high nitrogen use efficiency will reduce the cost of production. तो ये आपका फॉर्मल लैंग्वेज में ये सब टर्म्स यहाँ पर याद रखिए। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि इंडिया में जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट हैं उसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ी, उसकी ग्रोथ यहाँ पर बढ़ती हुई नज़र आई ड्यूरिंग 2020-21। और ये डाटा जो है वो किसी ऑफिशियल्स ने यहाँ पर दिया है, किसी तरीके की रिपोर्ट पब्लिश नहीं हुई है। ओके, तो ये चीज़ आपको मिलेगी कि after remaining stagnant for the last three year, पिछले तीन सालों में किसी तरीके की ग्रोथ नहीं हो रही थी एक्सपोर्ट सेक्टर में, लेकिन अभी अभी यहाँ पर देखें तो सत्रह दशमलव तीन चार परसेंट की ग्रोथ देखने के लिए मिली है। और हमारा जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट का जो मार्केट है वो लगभग इक्यावन बिलियन डॉलर के आसपास पहुँच चुका है। एग्रीकल्चर के अंदर एग्रीकल्चर तो प्रोड्यूस आ ही जाते हैं, साथ ही एलाइड प्रोडक्ट्स भी आ जाते हैं। India is seeing growth in the export of cereals, spices and organic products. तो इन सभी में इंडिया की ग्रोथ यहाँ पर दिख रही है। साथ ही इंडिया के जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं वो कौन सी कौन सी कंट्रीज़ में जाते हैं, तो यूएस में जाते हैं, China, Bangladesh, UAE, Vietnam, Saudi Arabia, Indonesia, Nepal, Iran and Malaysia, इन सभी में यहाँ पर जाते हैं। ये जो नीचे ग्राफ दिया गया है इसके अंदर आप जो रेड कलर का चीज़ें देख रहे हैं ये एक्सपोर्ट यहाँ पर आपको दिखेगा। और एक्सपोर्ट में ये वाला डाटा आप यहाँ पर देखिए 41.82% के करीब यहाँ पर बिलियन डॉलर में आपको एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट दिखेंगे। ओके, उससे पहले आप देखें तो 38, 39, 35, ओके, और उससे भी पहले 33, 32, तो ये सब चीज़ें इंप्रूव नहीं हो रही। 2013-14 में बहुत ही गजब यहाँ पर रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हमने यहाँ पर देखा। और ये सब चीज़ें हैं, आपसे पूछेगा पिछले पाँच साल में लगातार जो एक्सपोर्ट हैं यहाँ पर बढ़ रहे हैं, पर पिछले पाँच साल में नहीं बढ़ रहे हैं ना ही घट रहे हैं, जिग जैग हो रहा है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिए। वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे यहाँ पर मनाया गया और ये मनाया गया सात जून को। ओके, तो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे दो तीन पॉइंट याद रखने होते हैं डे के अंदर किसने ऑर्गेनाइज किया, तो food safety and standard authority of India ने यहाँ पर सेलिब्रेट किया। सबसे पहली बार 2019 में यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया था और इसी के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस भी हुई है, Addis Ababa conference. Okay, Geneva forum 2019 भी इसी से रिलेटेड है और the future of food safety के ऊपर फोकस रहता है। इसकी थीम यहाँ पर याद रखनी है, safe food for the healthy tomorrow. तो food safety in the future, the same line has been repeated like this, for safe food for a healthy tomorrow, तो फ्यूचर। ओके, उसी के बाद आपको मिलेगा A new plant species belonging to the coffee family is spotted in the Vagamon hills in the Kerala. तो केरल की जो वागामोन हिल्स हैं यहाँ पर आपकी कॉफ़ी की नई जो स्पीसीज़ है वो मिली है। कुछ डिटेल काम की नहीं है बट इस तरीके की चीज़ें भी आपको देखनी है। अभी इन्हीं हिल्स के ऊपर मैंने पहली न्यूज़ में आपको बताया कि नागालैंड की एक बैम्बो स्पीसीज़ भी यहाँ पर जा कर के उगाई गई है, तो यहाँ का क्लाइमेट आपको मिल जाएगा, बहुत ही एडेप्टेशन यहाँ पर मिलेगा। उसके बाद आपको एक लाइन मिलेगी कि commission for agriculture cost and prices C A C P ने यहाँ पर कह दिया है कि एलोकेट कीजिए more food grains under the public distribution system to clear the bulging stock. तो आपका जो प्रोक्योरमेंट करते हो आप एमएसपी पर, सरकार जो प्रोक्योरमेंट करती है उसको एफसीआई के स्टॉक्स में रखा जाता है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के जो स्टॉक्स यहाँ पर हैं उन पर रखा जाता है। तो ये जो स्टॉक्स हैं यहाँ पर भरे पड़े हुए हैं, इन स्टॉक्स को यहाँ पर खाली करने की ज़रूरत है। ओके, तो उस खाली करने को कहा गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा राशन बांट करके छुट्टी कीजिए और इनको यहाँ पर खाली कीजिए। और इसी के चलते आपको मिलेगा कि जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण गरीब कल्याण अन्न योजना है ये नवंबर तक एक्सटेंड कर दी गई है। तो लिंक करना आप शुरू कर दीजिए, इस तरीके से काम यहाँ पर होगा। ओके, तो इनकी अपनी ये रिसेंट रिपोर्ट जो आई, इन्होंने यहाँ पर कुछ रिकमेंडेशंस दी। रिकमेंडेशंस के अंदर इन्होंने कहा कि shifting policy narratives from the food production to the food management. तो फूड प्रोडक्शन की तरफ से ध्यान हटा करके आपको फूड मैनेजमेंट की तरफ ध्यान करना पड़ेगा। साथ ही आपको मिलेगा कि फूड स्टॉक्स जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के वेयर हाउसेज में पड़े हुए हैं, एक मई 2021 तक 100 मिलियन टन से ज़्यादा का फूड स्टॉक आपके पास पड़ा हुआ है, आपको उसको रिलीज़ करना पड़ेगा। ओके, तो ये भी कहा गया कि जो आपका पुराना फूड स्टॉक हो गया है, जो कि एक साल से पुराना हो गया, old food food grain stock जो कि आपके वेयर हाउसेज में पड़ा हुआ है, उसको आप इथेनॉल प्रोडक्शन के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर फीडिंग पर्पज़ के लिए टू द लाइव स्टॉक्स आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसको आपको वहाँ से खाली करना पड़ेगा। आपने देखा हो एफ सी आई के स्टॉक सड़े पड़े रहते हैं। ओके, उसी चीज़ को देखते हुए यहाँ पर चीज़ें लाई गई हैं। बारिश होगी तो पूरा स्टॉक वहाँ पर ख़राब हो जाता है, फिर वो उस चीज़ को फेंकते हैं या फिर अफ्रीका देशों में ट्रांसपोर्ट करते हैं। ओके, इस तरीके की चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। ऑलराइट, इसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि in a bid to encourage the crop diversification, central government ने जो एमएसपी हैं पैडी के लिए, पल्सेस के लिए, ऑयल सीड के लिए, specially for all mandated kharif crop, उनको इम्प्रूव किया है। तो एमएसपी बढ़ा दिए गए हैं खरीफ क्रॉप्स के लिए। तो इस ग्राफ के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो एमएसपी है for the kharif crops has been increased for 2021-22 season. Okay, तो ये आपकी क्रॉप दी गई है, जैसे पैडी है तो पैडी पर आपका जो एमएसपी 2021-22 के लिए होगा वो उन्नीस सौ चालीस रुपये पर कुंटल होगा। ओके, और आप देखेंगे यहाँ पर एब्सोल्यूट इंक्रीज़ किया गया है रुपये में बहत्तर रुपये से यहाँ पर आपका पर क्विंटल बढ़ाया गया है। तो सबसे ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पर कहाँ देखने के लिए मिलेगी आपको? तूर में, यानी अरहर में, और दूसरे नंबर पर उड़द में। ओके, और आपको देखने के लिए मिलेगा कि ग्राउंड नट है, सनफ्लावर सीड है। तो आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि जो आपका पल्सेस हैं और ऑयल सीड हैं उनमें हमने ज़्यादा बढ़ोतरी करने की बात यहाँ पर की है। क्यों? क्योंकि इनके अलग बेनिफिट होते हैं भाई। पल्सेस के, ऑयल सीड के, ऑयल सीड का तो मैंने आपको बता दिया, इंपोर्ट कम करना है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा इंडिया के अंदर ही। प्रोडक्शन कम कब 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 करोगे प्रोडक्शन? जब जब किसान को यहाँ पर अच्छा पैसा मिलेगा, उसका छः हज़ार रुपये पर क्विंटल मिलेंगे, तब प्रोडक्शन करेगा किसान। ठीक है, एक सौ तीस रुपये से आपने यहाँ पर बढ़ाया, या फिर आपका ये है तीन सौ रुपये से आपने यहाँ पर बढ़ाया, ओके, तो तब ये यहाँ पर आपका इंपोर्ट कम होगा। ओके, और पल्सेस भी हैं, किसान पल्सेस भी नहीं उगाते, वही चीज़ें उगाते हैं, इनके लिए एमएसपी अच्छा मिलता है। तो अब यहाँ पर आपका उगाना शुरू करेंगे, देखते हैं कि क्या सिचुएशन रहती है। ऑलराइट, उसके बाद a a week long Indian mango promotion programme यहाँ पर चलाया गया। और ये जो प्रोग्राम है, जो इंडियन मैंगो प्रमोशन प्रोग्राम है, ये आपका बहरीन नाम की कंट्री के अंदर चलाया गया। और इसके अंदर फ्रूट की सोलह वैरायटीज़, जिनमें से तीन को तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन मिला हुआ है इंडिया के अंदर, उनको डिस्प्ले किया गया। अब ये तीन जो यहाँ पर जिनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला हुआ है, मैंगो प्रमोशन की सोलह वैरायटीज़ लॉन्च की गई थी और उनमें से तीन थी आपकी ये वाली, ठीक है, ये तीन यहाँ पर आपको मिलेंगी। एक तो है आपकी जरदालू बिहार की, दूसरी है आपकी लक्ष्मण भोग जो कि है वेस्ट बंगाल की, और तीसरा मिलेगा आपको खिरशापति। ओके, तो ये शायद इसका यही नाम है, खिरशापति। ओके, ये तीनों नाम याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद आपको कुछ फैक्ट मिल जाएंगे मैंगो के बारे में। तो ये जो आपका प्रमोशन प्रोग्राम चलाया गया इसके अंदर से the mangoes were source from the farmers, जो कि बंगाल में अच्छे खासे उगाए जाते हैं, बिहार में भी उगाए जाते हैं। ओके, और एपीडा जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है has been initiating measures to boost the mango export, ज़्यादा से ज़्यादा हो। उसके बाद यही ऑर्गेनाइजेशन एपीडा नाम की has been conducting the virtual buyer share meet and the festivals भी ऑर्गेनाइज करती है कि मैंगो एक्सपोर्ट को बढ़ावा दिया जाए। और इसी के साथ uh, अभी आपको मिलेगा कि जर्मनी uh, के अंदर बर्लिन में मैंगो फेस्टिवल भी ऑर्गेनाइज किया गया। तो ये मैंगो फेस्टिवल जो ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं, सीज़न चल रहा है, ओके, तो ये सब काम चल रहे हैं दुनिया भर में। उसके बाद मिलेगा कि आ, ये जरदालू जो मैंगो है जिसको ये जीआई टैग भी मिला हुआ है, यहाँ पर मैंने बताया बिहार के अंदर है, और दो हज़ार अट्ठारह में इसको यहाँ पर जीआई टैग मिला था, इसकी एक्सपोर्ट शुरू कर दिया गया है यूके के लिए। ओके, तो ये चीज़ें आपको इस तरीके से मिलेंगी।
उसके बाद आगे चलते हैं और आगे चलेंगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि 86% national food security act beneficiaries brought under the one nation one ration card plan in 32 states UTs centre to supreme court. तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सेंटर से पूछा कि भाई आपने जो one nation one ration card योजना चलाई हुई है उसके अंदर कितने परसेंट बेनिफिशरीज को आपने इंक्लूड कर लिया है। तो सरकार ने कहा 86% इंक्लूड हो चुके हैं और ये जो 86 परसेंट बेनिफिशरीज हैं ये आपके बत्तीस स्टेट और यूटीज़ के हैं। चार स्टेट और यूटीज़ अभी तक one nation one ration card से नहीं जुड़े हुए हैं। एक तो सिंपल सी बात है वेस्ट बंगाल ही आ जाएगा। दूसरा अब आप जो एंटी बीजेपीज़ हैं वो सब गिन लीजिए असम को छोड़ करके आपको मिलेगा दिल्ली है, छत्तीसगढ़ हो गया, यहाँ पर असम हो गया। ओके, तो वेस्ट बंगाल तो हर जगह पर ही रहता है। स्कीम में मिनिमम जो है आपको मिलेगा कि कम एनरोलमेंट रहता है सेंटर की स्कीम्स में। ऑलराइट, तो इन सब ने यहाँ पर कर लिया है और बत्तीस स्टेट्स इंक्लूड हो चुके हैं, 86% पॉपुलेशन भी इंक्लूड हो चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि national agriculture cooperative marketing federation of India यानी NAFED, इसने लॉन्च किया है fortified rice bran oil. Okay, अब ये ब्रैन ऑयल मार्केट में पहले से भी बिकता था, लेकिन अब हमने इसको राइस ब्रैन ऑयल पहले से भी बिकता था और अब हमने इसको फोर्टिफाई किया है। तो फोर्टिफाइड का मतलब मैंने आपको बता दिया कि जो न्यूट्रिएंट है, न्यूट्रिएंट है इसमें हमको मिलाने होते हैं, इसको ऐड करना होता है और इसके अंदर आपको एम मिलेगा। एम है to reduce the dependence on the imported edible oil. तो एडिबल ऑयल पर इंपोर्ट की जो डिपेंडेंस है उसको यहाँ पर कम करना है। Rice bran oil will be marked by NAFED. Okay, इसके बारे में देखते हैं। Rice bran refers to the thin coating removed from the brown rice. याद रखना ब्राउन राइस से बनाया जाता है। Okay, during the process of the milling it contains about 15 to 20% oil depending on the rice variety and milling process utilized. Okay, तो राइस के ज़रिए आपका यहाँ पर जो एडिबल ऑयल है वो बनाया जाता है और राइस के अंदर आपको 15 से 20% ऑयल मिलेगा। इस ऑयल के कंटेंट को बढ़ाने के लिए इसका फोर्टिफिकेशन यहाँ पर किया गया है। और राइट, अब जब ऑयल का प्रोडक्शन यहाँ पर बढ़ेगा, ये 15 से 20% जो है बढ़ कर के 30, 40 या 50 के करीब हो जाएगा, तो सिंपल सी बात है हमारा जो इम्पोर्ट है एडिबल ऑयल की तरफ को वो यहाँ पर कम होगा। उसके बाद आगे चलें, बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। लो कोलेस्ट्रॉल लेवल होंगे, रिस्क ऑफ कैंसर यहाँ पर कम हो सकता है आपका, क्योंकि विटामिन ई की हाई प्रेजेंस होगी। Can help a person to fulfil the twenty five to thirty percent of the recommendation dietary intake of vitamin A और डी भी आपको मिलेगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। उसके बाद मिलेगा कि department of food and public distribution ने यहाँ पर लिस्ट किए measures taken under the ethanol blending with petrol programme. तो आपका जो इथेनॉल ब्लेंडिंग का प्रोग्राम है इंडिया का, उसके अंदर जो department of food and public distribution है, ये नोडल डिपार्टमेंट है for the promotion of distilleries. मतलब इथेनॉल का प्रोडक्शन किस तरीके से किया जाएगा वो आपका ये डिपार्टमेंट यहाँ पर देखेगा। अब इथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए आपको एग्रीकल्चर प्रोड्यूस चाहिए होता है, तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस या वेस्टेज जो भी है आपके पास, उससे आप इथेनॉल की जो है वो प्रोडक्शन करोगे। और इथेनॉल के प्रोडक्शन में हमारा टारगेट क्या है, ई ट्वेंटी प्रोग्राम है। बीस परसेंट इथेनॉल हमें ब्लेंड कर देना है पेट्रोल के अंदर। और राइट, कब तक करना है, 2025 तक करना है। National policy on bio biofuel यहाँ पर कहती है 2030 तक। अब उस टारगेट को 2030 तक को हटा करके 2025 यहाँ पर कर दिया गया है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर इस तरीके से याद रखनी है। ये ये हाँ, ये मैंने यहाँ पर वीडियो भी बनाई थी, अच्छा हुआ मैंने स्लाइड में डाल दिया। ये वीडियो यहाँ पर बनाई थी, रोड मैप जारी किया गया था नीति आयोग के द्वारा, तो इसको यहाँ पर ज़रूर से देख लीजिएगा। उसके बाद आपको मिलेगा कि the union minister of agriculture and farmer welfares ने एड्रेस किया food and agriculture organisation F A O की कॉन्फ्रेंस हो रही थी, फोर्टी सेकेंड कॉन्फ्रेंस थी, उसको यहाँ पर एड्रेस किया गया। ओके, और हर दो साल में ये कॉन्फ्रेंस यहाँ पर होती है और एफ ए ओ की सुप्रीम गवर्निंग बॉडी के रूप में यहाँ पर वर्क यहाँ पर ये करती है। इतना ही आपको यहाँ पर याद रखना था। India's effort for food security during the COVID nineteen pandemic, तो इंडिया ने किस तरीके से कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को यहाँ पर आ, आ, जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के अंदर फूड को प्रोवाइड किया टू द मार्जिनलाइज सेक्शन और the vulnerable sections of the society. तो ये आपको मिलेगा कि हाई प्रोडक्शन किया फूड ग्रेन्स का, और उसके बाद भी आपको मिलेगा कि किसान रेल चलाई, ओके, किसान रेल चलाई। उसके बाद प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज है, पीएम किसान स्कीम है, दो हज़ार रुपये हम यहाँ पर दे रहे हैं दे रहे हैं एक इंस्टॉलमेंट, तीन इंस्टॉलमेंट बांटनी छः हज़ार रुपये पूरे साल में। ओके, अभी अभी रिलीज़ भी किए गए, ठीक। तो ये सब काम आपको यहाँ पर चलते रहेंगे। उसके बाद आपको मिलेगा कि climate change and the agriculture schemes, मतलब क्लाइमेट चेंज से एडप्शन के लिए किस तरीके से एग्रीकल्चर स्कीम यहाँ पर चलाई गई हैं। तो पहला मिलेगा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना 2015 में लॉन्च की गई थी, और साथ ही इसके अंदर आपके बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं relating to the water resource, permanent solution for the water security, और साथ ही आपको मिलेगा कि पर ड्रॉप मोर क्रॉप, यानी कि पानी कम दो फसल ज़्यादा उगनी चाहिए, ऐसे प्रोविजंस प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंदर मिलेंगे। दूसरा ग्रीन इंडिया मिशन है, 2014 में ही लॉन्च किया गया था under the national action plan on climate change. और प्राइवेट प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रोटेक्ट करना है, रिस्टोर करना है एंड एनहेंस करना है इंडिया की जो फॉरेस्ट कवर है उसको, जो फॉरेस्ट कवर यहाँ पर ख़त्म हो रहा है उसको बढ़ाना है। फिर और भी स्कीम मिलेंगी जैसे सॉइल हेल्थ कार्ड है, लगातार हम सॉइल की क्वालिटी को देखते हुए उसी तरीके से वर्क कर रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज का सॉइल पर क्या असर पड़ रहा है, हम उसी तरीके से वर्क करेंगे। फिर परंपरागत कृषि, ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना, रेनफेड एरिया डेवलपमेंट, और राइट, आपको मिलेगा national mission on agro forestry, ये हम पढ़ा चुके हैं अभी दो शायद अप्रैल, यस अप्रैल में पढ़ाया था, इसीलिए कह रहा हूँ ज़रूर से देखते रहें। Okay, national mission on sustainable agriculture mission और organic value chain development for the north east region, ये सब आपके महीने दर महीने कवर होते रहते हैं अपने आप ही। ओके, तो अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी ये सारी स्कीम्स आपको एक बार में पढ़ के रखनी है इकोनॉमी। तो दोस्तों अब चलते हैं अपनी अगली न्यूज़ की तरफ, जो कि आपसे रिलेट करती है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के बारे में। तीन नए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए गए हैं हॉर्टिकल्चर क्रॉप के लिए, याद रखना, ठीक है। तो ये आपका जो है इसराइल के साथ कोलैबोरेशन करके बनाए गए हैं। कहाँ कहाँ पर हैं, तो एक है बगालकोट, एक है कोलार और एक है धारवाड़। और राइट, इन तीनों का आपको ये याद रखना है कि 18 करोड़ रुपए इनके ऊपर खर्च किए जाएंगे। और कोलार में जो बनाया जाएगा वो मैंगो के लिए होगा, और बगालकोट में जो बनाया जाएगा वो पोमेग्रेनेट के लिए होगा, और धारवाड़ का जो होगा वो वेजिटेबल्स को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर बनाया जाएगा। तो ये तीन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस यहाँ पर बनाए जाएंगे, इनको आपको याद रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं कि सब मिशन चलाया गया है ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन स्कीम। कहने का मतलब यह है कि sub mission on agriculture mechanisation ये आपका शुरू हुआ था 2014-15 के अंदर। इसके लिए अभी अभी बहुत बहुत सारे फंड्स यहाँ पर रिलीज़ किए गए, इसलिए ये न्यूज़ के अंदर आ गई। ऑलराइट, तो हमें इस स्कीम के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। ये स्कीम वर्क करती है ministry of agriculture and family welfare के अंदर, 2014-15 में चलाई गई थी। इसके अंदर आप देखिए कि क्या होता है, नाम से ही स्पष्ट ये है कि एग्रीकल्चर का मैकेनाइजेशन करना है, मशीन्स के ज़रिए आपको प्रमोट करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड यहाँ पर उत्पन्न हो सके। तो इसके लिए हम जो इक्विपमेंट आप परचेज़ करोगे एग्रीकल्चर के लिए या आप मशीनरी जो परचेज़ करोगे उसके ऊपर सरकार आपको सब्सिडी देगी under under the programme of sub mission on agriculture mechanisation scheme. Alright, तो कितनी आपको सब्सिडी यहाँ पर मिलेगी? अगर आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग नहीं करते हो तो आपको 40 से 50% सब्सिडी मिलेगी, और अगर आप नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हो तो आपको 100% सब्सिडी मिलेगी। शर्त यह है कि मशीन की मैक्सिमम कीमत 1.25 लाख होनी चाहिए। ऑलराइट, इस तरीके की चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। इसके लिए अभी अभी यहाँ पर मल्टीलिंगुअल मोबाइल ऐप जिसको कहते हैं सी एच सी यानी custom hiring centre farm machinery नाम का मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया। तो इसका एम यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इंक्रीज करनी है the reach of farm mechanisation to the small and marginal farmers. तो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स के पास मैकेनाइजेशन के लिए, फार्म मैकेनाइजेशन के लिए इक्विपमेंट्स होने चाहिए, उनके पास मशीनरी अवेलेबल होनी चाहिए। रीजन्स के लिए, डिफिकल्ट एरियाज़ के लिए, where the where the farm power availability is the low. Alright, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी कि ये मिशन आपका इस तरीके से काम का हो जाता है और इसके लिए फंड्स यहाँ पर रिलीज़ किए गए। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है एम के स्टालिन, इन्होंने यहाँ पर अनाउंस किया क्रुवाई पैकेज। देखिए क्रुवाई जो वर्ड है इसका मतलब होता है शॉर्ट टर्म, ठीक है। तो ये शॉर्ट टर्म पैकेज यहाँ पर लॉन्च किया गया है और इसके अंदर इकसठ करोड़ रुपए का पैकेज यहाँ पर लॉन्च किया गया फॉर द डेल्टा फार्मर्स। देखिए डेल्टा फार्मर्स का मतलब आप पहले समझिए कि जो क्रुवाई टर्म है इसका तो मतलब हो गया शॉर्ट टर्म, और डेल्टा का मतलब हो गया कि कावेरी डेल्टा, कावेरी रिवर और उसका डेल्टा, उसमें जितने भी यहाँ पर अ, अ, उसमें जितने भी रीज़न यहाँ पर आते हैं कावेरी डेल्टा के अंदर उन सबको कवर किया जाएगा। ऑलराइट, तो उन सब विलेजर्स के लिए, उन सब फार्मर्स के लिए जो भी कावेरी डेल्टा के अंदर खेती करते हैं, उन सबको यहाँ पर आपका पैकेज प्रदान किए जाएंगे। इसका नाम रखा गया है कुरुवाई पैकेज। ऑलराइट, इसके लिए आप देखें तो with a view to ensure the higher yield of the farmers, आपको इसके अंदर दिया जाएगा पैडी सीड्स जो कि सर्टिफाइड होंगे, केमिकल फर्टिलाइजर्स आपको दिए जाएंगे और ग्रीन मैन्योर सीड्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे at the subsidise price. Alright, तो इसके लिए बहुत सारे यहाँ पर पैसे भी बांटे गए। और साथ ही आप देखें तो पहले अगर हम देखें जो लैंड था कुरुवाई कल्टीवेशन के अंदर वो था आपका थ्री पॉइंट टू लाख एकड़। ओके, तो बेसिकली जो कुरुवाई कल्टीवेशन है आपकी बिलोंग करती है पैडी सीड से, और इसके अंदर की जो एरिया था उसको भी यहाँ पर बढ़ाने की बात की जा रही है। ओके, तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी। And state agriculture department is making arrangements for keeping sufficient stock for short term paddy seed. याद रखना शॉर्ट टर्म पैडी सीड, इसी का मतलब हो जाता है chemical fertilizers, bio fertilizers, micro nutrients and other input material provide किए जाएंगे किसानों को। और एक तो क्लियर होगा मेरे हिसाब से, इतनी बड़ी खबर नहीं है तमिलनाडु के अंदर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिली। तो ये कुरुवाई पैकेज के बारे में आपको इतना पता होना चाहिए। अगली न्यूज़ यहाँ पर आ जाती है जीएम क्रॉप्स के बारे में। पिछले दो तीन चार सालों से जीएम क्रॉप के बारे में आप लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो जीएम क्रॉप यहाँ पर आपको पता हो तो इस तरीके की क्रॉप है कि उसमें पेस्ट नहीं लगता, हर्बिसाइड टॉलरेंस होती है और ड्रॉट रेसिस्टेंस भी होती हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो इंडिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ बीटी कॉटन को ही अलाउ किया गया है एज अ कमर्शियल कल्टीवेशन, और कोई क्रॉप यहाँ पर अलाउ नहीं की गई है। But herbicide tolerant BT cotton has not been approved by the regulators. कहने का मतलब यह है कि बीटी कॉटन का जो काम है वो आपका पेस्ट असिस्टेंट, ड्रॉट रेसिस्टेंट तो होता ही है, साथ ही अगर आप उसको हर्बिसाइड टॉलरेंट के रूप में भी यूज़ करते हैं तो वो अलाउ नहीं किया गया है। ठीक है, क्यों? क्योंकि आप देखिए कि जब हम हर हर्बिसाइड यहाँ पर अप्लाई करेंगे अपने फील्ड पर, हर्बिसाइड का नाम है ग्लाइफोसेट, तो आपका बीटी कॉटन वेरिएंट जो है उस पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। तो हर्बिसाइड जो आप अप्लाई कर रहे हो वो वेस्ट हो जाएगी, लीचिंग के जरिए आपकी वाटर बॉडीज़ में जाएंगी या फिर बायो एक्यूमुलेशन मैग्निफिकेशन के थ्रू फूड चैन में एंटर होगी। इसके जरिए आप देखिए कार्सिनोजेनिक इफेक्ट यहाँ पर दिखते हैं, कैंसरजनिक कारण आपको दिखते हैं। तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी। और साथ ही जो आसपास के फील्ड होंगे वहाँ पर भी ये हर्बिसाइड रेजिस्टेंस उत्पन्न कर देगी। और राइट, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है कि ग्लाइफोसेट का नाम आपको भूलना नहीं है, क्योंकि इसी के ऊपर आपका जीएम क्रॉप की जो पूरी कंट्रोवर्सी है वो यहाँ पर उभर करके आती है। ऑलराइट, तो ये पॉइंट मिलेगा। फिर दुनिया का सबसे महंगा आम यहाँ पर जो है उसके ऊपर थोड़ी सी चर्चा आई। क्यों चर्चा आई वो ज़रूरी नहीं है, ओके, बट आपको ये ध्यान रखना है कि this is the world's costliest mango called the Miyazaki mango. ठीक है, तो इसका नाम याद रख लीजिएगा। और ये देखें तो जापान में उगाया जाता है। बेसिकली इसके दो पेड़ यहाँ पर इंडिया के अंदर लगाए, उनकी सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर बहुत भारी खर्चा किया जा रहा है। ओके, तो ये आपका कॉस्टलीस्ट मैंगो है। इस मैंगो के बारे में ये ग्यारह के ग्यारह पॉइंट हैं। देखिए इंपॉर्टेंट इतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन मैं भी इनको पढ़ूंगा ही, इससे अच्छा है कि आप इस स्लाइड को डाउनलोड करके इसको ऐसे के ऐसे ही पढ़ लें। ओके, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाली, कुछ समझाने वाली बात इसमें है ही नहीं।
उसके बाद यहाँ पर देखें तो अमेंडमेंट किए गए in the food security assistant to the state government rule 2015। Okay, तो ये रूल्स के अंदर अमेंडमेंट करके क्या काम किया गया उसको यहाँ पर समझते हैं। एक होती है फेयर प्राइस शॉप, जिससे आप अपना राशन लेकर के आते हैं, दो रुपये तीन के लिए तीन रुपये, ठीक है, उस तरीके की जो शॉप यहाँ पर होती हैं उनके जो बांटने वाले होते हैं उनको डीलर कहा जाता है। डीलर अगर electronic point of sale device का यूज़ करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यूज़ करके यहाँ पर वर्क करेगा तो उसको कुछ इंसेंटिव यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। बात समझ में आई आपको? तो अगर फेयर प्राइस शॉप का जो डीलर है वो यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉनिक मेथड्स यूज़ करेगा तो उसको कुछ इंसेंटिव अब यहाँ पर दिए जाने वाले हैं। Alright, amendment incentivise states who have been using the EPOS यानी कि electronic point of sale device efficiently and encourage states to improve the efficiency in the uh, electronic point of sale devices operations and generating savings. तो उनको तो बेनिफिट मिलेंगे, साथ ही स्टेट्स जो इस चीज़ को प्रमोट करेंगे अपने एरिया के अंदर उनको भी यहाँ पर आपके जो बेनिफिट हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे टू द स्टेट्स। ओके, क्या बेनिफिट होंगे इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, इतना बड़ा एक्ट नहीं है, लेकिन थोड़े से अमेंडमेंट है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि रिसेंटली अभी अभी अमेंड किया गया तो इसके अंदर क्या चीज़ ऐड की गई, तो किस चीज़ के लिए अमेंडमेंट किया गया, तो स्टेट्स को इंसेंटिवाइज किया जाएगा जो भी electronic point of sale devices को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करवाएगा इन द आपकी जो ये राशन सर्विसेज हैं। ओके, इसके अंदर तो it aims to ensure the right quantity to the beneficiary in distribution of the subsidise food grain, जो दो रुपये तीन तीन रुपये और पाँच रुपये पर के जी बिकते हैं under the national food security act 2013। Alright, तो ये चीज़ आपको इतनी समझनी थी। उसके बाद एक ये न्यूज़ में आया, इसको कहते हैं कसावा, और इसका दूसरा ये या फिर साइंटिफिक नाम है टेपियोका। ओके, तो इसका क्या है कि एक हमारा बायो इथेनॉल प्रोडक्शन का टारगेट यहाँ पर चल रहा है, जिसके अंदर हम इथेनॉल ब्लेंडिंग बना रहे हैं, जैसा कि मैंने अभी अभी बताया। 2025 तक हमें यहाँ पर ई ट्वेंटी प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाना है, पेट्रोल के अंदर 20% एथेनॉल को मिलाना है। एथेनॉल को बनाने के लिए एग्रीकल्चर वेस्ट रॉ मटेरियल के रूप में ज़रूरत पड़ती है, तो उस रॉ मटेरियल के लिए एक नया जो एक नया आपका क्रॉप यहाँ पर उभर के आई जिसका नाम है कसावा। ऑलराइट, तो इसको आपको याद रखना है कि ये जो क्रॉप है इसको यहाँ पर बनाया I C A R central tuber crop research institute ने। क्यों? क्योंकि ये रॉ मटेरियल के रूप में यूज हो सकता है बायोएथेनॉल प्रोडक्शन में। ऑलराइट, तो इसमें देखिए आप about cassava, it its starch has a unique physiochemical and functional properties, finds extensive applications in the food and industrial sector. Alright, तो इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ आपको मिल जाएंगी। साथ ही इसके जो पील्स हैं, स्टेम्स हैं, लीव्स हैं, उनमें भी काफ़ी पोटेंशियल होता है कि उनको फीड स्टॉक के रूप में यूज़ किया जा सके for two G bio ethanol production. Tamil Nadu है, केरल है, इन लोगों ने इस पर अच्छा खासा रिसर्च किया है और इसको यूज़ भी किया है और प्रोडक्शन भी यहाँ पर अच्छा खासा चल रहा है इसका। ऑलराइट, तो ये आपको मिलेगा, ये इसके ज़रिए यहाँ पर काम किया जाएगा।
ऑलराइट, तो ये है आपका कसावा और इसका यूज़ किया जाएगा बायोएथेनॉल प्रोडक्शन के लिए। इतना पॉइंट आपको याद रखना है। फिर यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो जो आपका इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है, आई ए आर आई है, उसने यहाँ पर एक नई राइस की वैरायटी बनाई है जिसका नाम आपको मिलेगा द पूसा सांबा एटीन फिफ्टी। ओके, तो ये ऐसे नाम होते हैं। ये राइस की नई वैरायटी है और नॉन बासमती जो राइस है उसके एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए यहाँ पर काम होगा। तो याद रखिए जो पूसा सांबा एटीन फिफ्टी है ये आपका बासमती राइस नहीं है, ये आपका नॉन बासमती है और इसके एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए हमने यहाँ पर इसको डेवलप किया है। ये इस समय उगाया जा रहा है इन आंध्र प्रदेश, इन कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, बिहार। ऑलराइट, इसके आपको बेनिफिट भी मिल जाएंगे कि यील्ड हायर होती है एंड पेस्टिसाइड का जो यूजेज है वो भी आपको एब्सेंस मिलेगा या फिर आपको कम मिलेगा, तो आपको इसका यूज़ भी कम करने के लिए मिलेगा। और right, has a significant share in the country's non basmati rice export. तो ये जो आपका पूसा सांबा है महसूरी वेराइटी इसी के अंदर में आती है और सांबा सीज़न का मतलब होता है आपका नवंबर से मार्च का महीना और साउथ में उगाया जाता है। नॉन बासमती के लिए राइस का एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए किया गया है। ये सब मैंने आपको यहाँ पर बताया। और राइट, उसके बाद यहाँ पर देखें तो आ, आ, हम आ, आपको मैंने पहले भी बताया कि पाम ऑयल की जो इंपोर्ट है उसको कम करने के ऊपर लगातार चर्चाएं चल रही हैं। तो इंडोनेशिया से हम यहाँ पर पाम ऑयल को इंपोर्ट करते हैं। अब हमने इंडोनेशिया से कम कर दिया है और मलेशिया ने हमें मलेशिया ने इंडोनेशिया को सरपास कर दिया है। अब हम सबसे ज़्यादा इंपोर्ट जो है वो मलेशिया से कर रहे हैं पाम ऑयल का। तो इंडोनेशिया जो कि टॉप प्रोड्यूसर है याद रखिएगा, एंड मलेशिया टोटल मिलाकर के आपका 85% of the world's palm oil produce करते हैं। और हम पहले इंडोनेशिया से सबसे ज़्यादा मंगाते थे, लेकिन अब हम मलेशिया से सबसे ज़्यादा मंगाते हैं। India is the world's largest importer of the palm oil. सबसे बड़ी दिक्कत इसी पॉइंट के अंदर यहाँ पर आ रही है। Palm oil accounts for nearly two thirds of the Indian total imports of edible oil. तो ये सब पॉइंट्स हैं पीटी के, इनको यहाँ पर आप जस्ट ऐसे ही पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ भी यहाँ पर समझाने वाला नहीं है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि एक कंपनी है बेयर, और इन्होंने यहाँ पर बनाया है इंडिया का पहला येलो वाटरमेलन वैरायटी। तो ये इमेज के अंदर दिख रहे होगे ये येलो वाटरमेलन है, जनरली रेड मांगते हो आप लोग, लेकिन ये येलो यहाँ पर मिलेगा। इसका नाम है येलो गोल्ड 48। ओके, और ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है कि इसका नाम क्या है। और इसके बाद देखें इसके फ़ायदे क्या होंगे, तो यील्ड पोटेंशियल यहाँ पर बढ़ेगी, साथ ही better disease and pest tolerance देखने के लिए मिलेगा और हायर रिटर्न्स भी आपको देखने के लिए मिलेंगे क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा होगी। ओके, तो ये इतना ही आपको इस स्लाइड से यहाँ पर जानना था। उसके बाद आप देखें इंडिया और फिजी ने यहाँ पर एमओयू साइन किया है एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर के अंदर। तो कोई ज़्यादा बड़ी खबर नहीं है कि किस क्षेत्र में क्या है, बस इतना ही याद रखना है कि एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर के अंदर यहाँ पर यूज़ किया गया है एमओयू को। और आपको पता होगा कि वन लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड हमारे इंडिया के अंदर चल ही रहा है। साथ ही जो फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन है वो भी हमें दस दस हज़ार यहाँ पर बनानी है। ओके, तो दस हज़ार फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन भी बनानी है और एक लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड पहले से ही चल रहा है। और बस इस स्लाइड के अंदर से आपको इतना ही जानना था। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा कि एक स्टडी हुई और स्टडी ने यहाँ पर बताया कि दुनिया में दुनिया में जितना भी कॉटन ग्रो होता है उसका 50 परसेंट क्लाइमेट रिस्क रीजन में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। मतलब क्लाइमेट चेंज बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, उस क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट कॉटन जो ग्रोअर्स हैं उन पर भी होंगे और कॉटन की 50 परसेंट तक फसल यहाँ पर ख़राब हो सकती हैं अगर हमने सही से मेज़र नहीं लिए तो। ओके, तो ये स्टडी यहाँ पर की गई बाय द कॉटन 2040 इनिशिएटिव और इन्होंने यहाँ पर ये कहा कि क्लाइमेट चेंज जो है वो आपका ग्लोबल कॉटन ग्रोइंग रीजन्स का आधा यानी half of the all glowing growing all cotton growing regions India को इंक्लूड करके इंक्रीज कर देगा risk of at least one climate hazard by 2040 तक ये काम आपका होगा। हो सकता है टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए, हो सकता है रेनफॉल में चेंज हो जाए, उसके पैटर्न में चेंज हो, या फिर वेदर इवेंट्स यहाँ पर चेंज हो, लेकिन इम्पैक्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। ओके, तो ये कोटी कॉटन 2040 के बारे में भी यहाँ पर दिया गया है कि ये एक इनिशिएटिव है by the forum for the future, जो कि एक एनजीओ है, नाम याद रखना है इसका, इसके अंदर में वर्क करता है। और इसका जो काम है वो है कि कॉटन इंडस्ट्री तैयार करनी है ऐसी जो कि आपकी क्लाइमेट डिसरप्टेड वर्ल्ड में आपकी खड़ी रह सके। तो ऐसी इंडस्ट्री तैयार करने का इनका मकसद यहाँ पर है। ये कॉटन के बारे में है, स्लाइड को पॉज कीजिए और पढ़ लीजिए, इसमें कुछ भी समझाने लायक यहाँ पर नहीं है। ये मिलेगा आपको कि गुजरात के चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी, इन्होंने यहाँ पर स्कीम लॉन्च की है एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन स्कीम 2021। इसका एम क्या है? इसका एम है कि मेक करना है एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल एंड प्रॉफिटेबल बनाना है in the tribals area of the state. तो स्टेट्स के जितने भी ट्राइबल एरिया हैं, याद रखिए in the tribals area only, okay, वहाँ पर एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल बनाना है और प्रॉफिटेबल भी बनाना है। तो scheme will benefit more than 1.26 lakh Van Bandhu farmers, तो इनको यहाँ पर फ़ायदा होगा। साथ ही गुजरात की 14 ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स को भी यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है। राइट, तो इसके लिए सरकार जो है वो ट्राइबल्स को फर्टिलाइज़र सीड यहाँ पर प्रोवाइड कराएगी इकतीस करोड़ रुपए के साथ ही पैंतालीस किलो यूरिया, एनपीके और अमोनियम सल्फेट वगैरह चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, बस मकसद यहाँ पर याद रखना है। उसके बाद जो first ever genetically modified rubber का जो प्लांट है दुनिया का पहला उगाया गया है असम के अंदर। तो the world's first genetically modified rubber plant has been planted by the rubber board itself, और यह यहाँ पर उगाया गया है गुवाहाटी के अंदर सरुतारी में। ऑलराइट, तो ये सब नाम आपको यहाँ पर याद रखने हैं। जीएम रबर सैपलिंग्स डेवलप की गई हैं by the rubber research institute of India in Puthuppally Kottayam Kerala. तो केरल के अंदर यहाँ पर आपकी इसको डेवलप किया गया था और देखिए आप नॉर्थ ईस्ट में इसको लगाया गया है। तो ये आपका क्लाइमेट को देखने के लिए लगाया जाता है कि क्लाइमेट में कितना रेजिस्टेंस यहाँ पर दिखा सकती है क्रॉप। ऑलराइट, तो ये चीज़ मिलेगी। The first of its kind has been developed exclusively for the north east, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के लिए इसको डेवलप किया गया and can thrive in the climate condition on the region. तो रीजन की क्लाइमेट कंडीशंस को भी यहाँ पर देखा जाएगा कि कितना यहाँ पर कर सकता है। साथ ही देखें तो नीड क्यों यहाँ पर डेवलप हुई। The need to develop the GM rubber plant was felt because natural rubber, जो कि आपकी नेटिव है, वार्म ह्यूमिड अमेजोन फॉरेस्ट, और अमेजोन फॉरेस्ट का आपको पता ही होगा कि बहुत ही तेज़ी से वहाँ पर ख़त्म हो रहे हैं। Okay, is not naturally suited for the cold conditions in the north east, और वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर उगाए भी नहीं जा सकते। और राइट, तो अमेजोन फॉरेस्ट से अगर हम नेचुरल रबर को ला करके नॉर्थ ईस्ट के अंदर उगाएँ तो वो वहाँ पर नहीं उगेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ का कोल्ड क्लाइमेट है और ये जो नेचुरल रबर है आपकी वार्म ह्यूमिड क्लाइमेट में उगती है। और राइट, तो इसीलिए हमें ये जो जीएम क्रॉप है यहाँ पर ज़रूरत पड़ी, जीएम रबड़ की ज़रूरत हमें यहाँ पर पड़ी। और राइट, तो इससे क्या होगा, बिग बूस्ट मिलेगा to the rubber production in the country. और बस आपके जो ये एनवायरमेंटल इश्यूज़ यहाँ पर रहते हैं, सेफ्टी कंसर्न्स रहते हैं, वो तो चलते ही रहेंगे जीएम क्रॉप्स के बारे में, वो एक बार में ही आपके समझ जाने हैं। उसके बाद एक प्रोग्राम है बायोटेक किसान, ठीक है, ये आपका प्रोग्राम है अंडर डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और इसकी फुल फॉर्म है बायोटेक कृषि इनोवेशन साइंस एप्लीकेशन नेटवर्क। ये आपको मिलेगा साइंटिस्ट फार्मर पार्टनरशिप है, मतलब साइंटिस्ट यहाँ पर आकर के फार्मर्स को बताएंगे कि बायोटेक्नोलॉजी होती क्या है, उसके क्या फ़ायदे होते हैं। 2017 में इस स्कीम को यहाँ पर लॉन्च किया गया था। इसके अंदर आप देखें तो 146 बायोटेक किसान हब्स यहाँ पर एस्टेब्लिश किया जा किए जा चुके हैं इन एक सौ दस एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। ऑलराइट, तो ये चीज़ आपकी यहाँ पर चल रही थी और इसको हमने एक्सटेंड किया है नॉर्थ ईस्ट के अंदर। तो ये स्कीम या प्रोग्राम आपका जो है वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर अब पहुंचा दिया गया है। नॉर्थ ईस्ट के अंदर आप देखें तो 70% वर्कफोर्स एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर्स में जुड़ी हुई है, तो उनको इससे फ़ायदा होगा या नहीं होगा? जी हाँ, बिल्कुल होगा। ये ये मिलेगा आपको सिग्निफिकेंस जब हमने इसको नॉर्थ ईस्ट रीजन्स के अंदर एक्सपेंड किया है। ओके, उसके बाद आपको मिलेगा कि region produce merely 1.5% of the country's food grain, तो हमें इसको बढ़ाने की भी ज़रूरत है और ये आपका बढ़ेगा बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ करके इन द एग्रीकल्चर सेक्टर, और वो बताएंगे साइंटिस्ट फार्मर्स को through the partnership and through the this programme biotech Kisan. Okay, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर इस तरीके से देखना था।
उसके बाद आपको मिलेगा कि मैंने शुरू में ही बताया आपको, ये है I F F C IFFCO, ठीक है। तो इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइज़र कोऑपरेटिव जो कि लीडिंग फर्टिलाइज़र प्रोड्यूसिंग कंपनी है, उसने यहाँ पर सेटअप किए हैं nano urea liquid manufacturing plants in Argentina and the Brazil. तो नैनो यूरिया लिक्विड के बारे में पहली स्लाइड में ही बता चुका हूँ और इसके प्लांट्स यहाँ पर सेटअप किए गए हैं अर्जेंटीना में और ब्राज़ील के अंदर। उसके बाद आपको मिलेगा कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे मनीष शाह और इन्हों यहाँ पर एडिशनल चार्ज दे दिया गया है एज अ चेयरमैन। तो ये आपका वन पॉइंट का क्वेश्चन किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद एक प्रोग्राम है एग्री स्टैक, जो कि आपका एग्रीकल्चर के डिजिटाइजेशन के ऊपर है, डिजिटल पुश देना है एग्रीकल्चर को। तो ये जो प्रोग्राम है ये आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि आप डाउन टू अर्थ मैगजीन को यहाँ पर देखिए। डाउन टू अर्थ मैगजीन 16 से लेकर के 30 जून की आपको प्ले लिस्ट के अंदर मिल जाएगी। आप उसको लास्ट में ले जाइए और वहाँ पर आपको ये प्रोग्राम मिल जाएगा डिजिटल माइनफील्ड के नाम से। मैंने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पर कवर किया है, बताया है कि क्यों इतना ज़्यादा जल्दबाजी यहाँ पर की जा रही है, क्या-क्या यहाँ पर आपको आ, क्या है एग्रीकल्चर स्टेक प्रोजेक्ट और यहाँ पर आपको क्या-क्या चैलेंजेस देखने के लिए मिलेंगे, वो सब मैंने डिस्कस किया है। तो प्लीज़ उसको यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा। वीडियो की लेंथ बढ़ाने से कोई भी फ़ायदा नहीं है, एक जैसी चीज़ दो जगह पढ़ा करके क्या फ़ायदा, ऑलराइट। तो ये चीज़ आपको देखनी है। ये वीडियो का लास्ट है, अगर आप लास्ट तक पहुँचे हो तो बहुत बहुत आपका शुक्रिया है और आपने बहुत ही सही यहाँ पर अप्रोच जो है वो चुनी है। आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, वीडियो को एक लाइक मार करके ज़रूर जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और शेयर कीजिए अगर आपके पास जितने भी ग्रुप्स हैं उन सभी में। Thanks for watching, take care.